आज से precautionary dose लगनी शुरू हो जाएगी healthcare workers, frontline workers और 60 प्लस वालों को इस वक्त हम मौझूद हैं दिली के वसंत कुझ में एक private vaccination center में जो की Indian Spinal Injuries Institute का center है यहाँ पर आपको तस्वीरे दिखाते हैं किस तरह से सुभा से ही यहाँ पर लोगों की line लग गई है 60 प्लस लोग यहाँ पर अपने precautionary dose के लिए पहुचे हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर जो registration day है उसके बाद यहाँ पर verification day किस तरह से यहाँ पर लोग मौझूद है साथ ही साथ vaccination लेने वालों के जो भीड है सुभा से ही precautionary dose लेने वालों के भीड है और सभी लोगों को एक एकर के dose यहाँ पर दी जा रही है अब आपको हम तस्वीरे दिखाते हैं उस एरिये कि जहाँ पर वो लोग बैठे हुए हैं जिनको अलरेडी dose लग चुकी है आप देखिए किस तरह से 60 प्लस वाले वो लोग जिनको डॉक्टर्स ने सजेस्ट किया था कि आप precautionary dose लीजिए क्योंके वापस से कुरोना का जो आकला है कुरोना का जो ग्राफ है वो पढ़ रहा है ऐसे में बहुत जरूरी है कि सेफटी रहे और हम लोग सेफ रहें तो आप देखिए यहां कुछ लोग हैं जिनको सबसे पहले यहां पर वाक्सीन लगी थी उनसे बात करते हैं मैम क्या नाम है आपका? मेरा नाम है शिवा भूशन शिवा जी मुझे यह बताईए आज सुभा सवेरे आप पहुच गई हैं पर प्रिकॉशनरी डोज आपने लिए कैसा महसूस कर रही हैं? मैं बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ इसको जरूर लगवाना चाहिए चुकि यह इम्मुनिटी को बढ़ाएगा और इससे जो करोना है वो ओमी करोन और मैं तो कहूंगा डैमी करोन भी इससे बचाव का चांसे बहुत जादे हैं इसलिए सब को यह लगवा लेना चाहिए जब उनका नमबर आता है नमबर आने पे यह जरूर लगवाईए क्योंके बेहत जरूरी है जिस तरहां से देश में करोना का ग्राफ तेजी से बढ़डा हाई उसको देखते हुए जिस तरहां से प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने प्रिकॉशनरी डोस का एहलान किया चाहें वो सिक्सी प्लस वाले लोगों के लिए हो, हेल्थ केर वर्कर्स के लिए हो, फ्रन्टाइम वर्कर्स के लिए हो, सभी को ये लगवाना चाहिए क्योंके कुछ हद तक बचाओ, इससे जरूर कोरोना कहोगा कैमरापरसन राजेश कुमार की साथ मध्या एबीपी न्यूज दिली